नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, इस समय हम लोग के लिए इंडिया का एक आइसलैंड है Andaman और निकोबार। इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। यहाँ पर हाल में ही ऐसा कुछ कर रही है इंडियन गवर्नमेंट जिसको कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित हो सकता है इंडिया के लिए। दरअसल इसी आइसलैंड चेन का जो लास्ट आइसलैंड है Great Nicobar Island, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप किया जा रहा है, बिजनेस अपॉर्चुनिटी बढ़ाने की बात की जा रही है, रेसिडेंशियल एरिया यहाँ पर सेटअप करने की बात की जा रही है, साथ ही साथ एयरपोर्ट और transhipment port यहाँ पर बिल्डअप करने की बात की जा रही है। एक पूरे होलिस्टिक वे में इस एरिया के डेवलपमेंट करने की बात कर रही है इंडिया गवर्नमेंट, जिसका ये कहा जा रहा है कि इकोनॉमी में जो कंट्रीब्यूशन होगा इंडिया के वो तो है ही होगा ही, इसके साथ ही साथ फ्री एंड ओपन पैसिफिक के लिए भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा इसका। कैसे, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे आगे। इसके अलावा हुआ क्या है कि हाल में ही जो japan के प्राइम मिनिस्टर है फूमियो कुशिदा, ये आए हुए थे इंडिया में, आप लोग को पता होगा, और इनने कहा है कि फ्री एंड इंडो पैसिफिक जो है वो इंडिया के बिना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो इन्हीं सब चीजों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे इस video में। क्या ये Great Nicobar को लेके गवर्नमेंट का प्लान है, ये सब प्लस इसके अलावा और भी बहुत कुछ आप लोग को जानने को मिलेगा इस video में। बस आपको एंड तक बने रहना है और अगर video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। थोड़ा मैप के बारे में सबसे पहले जानना जरूरी है क्योंकि इसके बाद चीज़ें समझना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। Andaman और निकोबार आर्किपेलागो जो है वो Bay of Bengal में स्थित है और आर्किपेलागो कहते हैं ग्रुप ऑफ आइसलैंड्स को जिसका सेम ही ओरिजिन हो, यानी कि एक ही कारण की वजह से ये लोग बने हो। ऐसे ही Andaman और निकोबार ये नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में छोटे छोटे जो आइसलैंड्स होते हैं उनके चेन की तरह एक ग्रुप है। इस पूरे आर्किपेलागो में आप लोग को दो सौ पैंसठ छोटे बड़े आइसलैंड मिलेंगे। ऊपर के जो दो सौ तीन आइसलैंड है इनको कहा जाता है Andaman आइसलैंड और नीचे के जो बासठ आइसलैंड है इनको कहा जाता है निकोबार आइसलैंड। Andaman आइसलैंड भी जो है वो फर्दर चार पार्ट में डिवाइड किया गया। सबसे ऊपर वाला कहलाता है नॉर्थ Andaman और बीच वाला मिडिल Andaman, उसके नीचे वाला कहलाता है साउथ Andaman और साउथ Andaman के नीचे जो है उसको कहा जाता है लिटिल Andaman. इन दोनों आइसलैंड को यानी कि साउथ Andaman और लिटिल Andaman को जो सेपरेट करती है लाइन उसको कहा जाता है 11 डिग्री चैनल और इस पासेज को डंकन पासेज भी कहा जाता है। इसके बाद आप लोग याद रखना कि जो लिटिल Andaman है उसको और जो कार निकोबार है यानी कि निकोबार आइसलैंड का सबसे नॉर्दर्न आइसलैंड, इन दोनों को जो लाइन सेपरेट करती है यानी कि इन दोनों के बीच में जो लैटिट्यूड पड़ता है उसको कहते हैं Ten Degree Channel. इसमें भी छोटे छोटे आइसलैंड है और सबसे ऊपर आप लोग को जो आइसलैंड मिलेगा इसको कहते हैं हम लोग लिटिल निकोबार और इसके बाद जो बड़ा सा यहाँ पर आइसलैंड है निकोबार के ही अंदर इसको कहा जाता है Great Nicobar. इसी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं इस video में। और एक और चीज़ आप लोग को मैं बताऊं जो आप लोग को पता होना चाहिए इस video के लिए कि यहाँ पर एक छोटा सा बे पड़ता है।
बे कहते हैं उस वाटर बॉडी को जो तीनों तरफ से लैंड से घिरी हो, जैसे कि Bay of Bengal आप लोग सुनते होंगे, वो वेस्ट की ओर आप लोग को पता होगा कि इंडिया का जो सदर्न पार्ट है उससे घिरी है। नॉर्थ में आप लोग को बांग्लादेश वगैरह मिल जाएगा और ईस्ट में फिर म्यांमार और बाकी सब कंट्रीज जो है वो आए, इसीलिए तीनों तरफ से ये घिरा है, इसीलिए इसको Bay of Bengal कहते हैं। ऐसे ही यहाँ पर Great Nicobar के भी सदर्न पॉइंट पे यहाँ पर आप लोग को मिल जाएगा गलीतिया बे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके बारे में आप लोग को जानना जरूरी था। उसके बाद फिर इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं उसके बारे में आप लोग को बताऊं तो इस Great Nicobar के नीचे है सुमात्रा आइसलैंड जो कि इंडोनेशिया का पार्ट है। इन दोनों के बीच में जो पासेज है, जो चैनल है, उसको कहा जाता है ग्रैंड चैनल। तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पर INDIRA POINT भी है। ये सब आप लोग का जानना जरूरी था इस वीडियो से पहले। इससे ज़्यादा अगर आप लोग और इसके मैप के बारे में जानना चाहते हैं तो गूगल अर्थ या गूगल मैप पे और इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आप लोग को बता दिया। अब हुआ क्या है कि पहले तो इस पॉइंट की इंपॉर्टेंस अब जो आप लोग, ये पॉइंट सिर्फ चालीस नॉटिकल माइल्स की दूरी पे है जो इंटरनेशनल शिपिंग रूट है उससे। वन नॉटिकल माइल जो होता है वो अराउंड वन पॉइंट एट किलोमीटर के बराबर होता है। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा पास है ये जो इंटरनेशनल शिपिंग रूट है, जहां से दुनिया भर का जो ट्रेड होता है इस एरिया में वो पास होता है। और ये कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, क्योंकि आप लोग को बताऊं तो दुनिया भर का जितना भी ट्रेड मरीटाइम से होता है, यानी कि पानी के रास्ते से जितना भी सामान ट्रांसपोर्ट होता है, उसका पैंतीस परसेंट जो है वो सिर्फ इसी रास्ते से गुजरता है। अब ऐसे में होता क्या है कि transhipment port जो होता है उसका नाम आप लोग ने काफी ज्यादा सुना होगा, ट्रांसशिपिंग काफी ज्यादा सुना होगा। ये क्या होता है ना, जैसे कभी कभार आप लोग को ट्रेवल करना होता है रेल से, तो ऐसी सिचुएशन आती है, आप लोग के साथ भी I hope आई होगी कि आप लोग को बीच में ट्रेन चेंज करनी पड़ती होगी, यानी कि दो ट्रेन से ट्रैवल करना पड़ता होगा। एक से थोड़ी दूर गए, फिर बीच में आप लोग ने किसी स्टेशन पे अपनी ट्रेन चेंज की और उसके बाद दूसरी ट्रेन पकड़ के आगे गए। तो ये जो स्टेशन है बीच का जहाँ पर आप लोग ने ट्रेन चेंज की, इसी को कहा जाता है पोर्ट के मामले में transhipment port. यानी कि किसी कंट्री से यहाँ पर सामान आता है और फिर में ये आता है, उससे अनलोड करके दूसरी शिप में लोड किया जाता है और फिर उस शिप से इसको जहाँ जाना होता है भेजा जाता है, या फिर हो सकता है यहाँ पर आने के बाद इसके आगे इसको लैंड के थ्रू भेजा जाता हो। जैसी कंट्री की लोकेशन है जहाँ से ये सामान मंगाया गया है उस पर ये सब डिपेंड करता है। ना हो सकता है आप लोग सोच रहे होंगे कि ये एक शिप से दूसरे शिप में चेंज करने की जरूरत क्या पड़ती है। देखो ये बिल्कुल वही जरूरत पड़ती है जैसे आप लोग को ट्रेन चेंज करने की जरूरत पड़ी जब ट्रेवल किया आप लोग ने एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पे। हो सकता है ये जो शिप है ये डायरेक्टली वहां जाता ही ना हो या फिर इसका रूट कुछ और हो, इसलिए ये सामान यहाँ पर उतार देता है और फिर अपना जो इसका दूसरा रूट होता है उसकी ओर बढ़ जाता है और यहाँ से फिर जो सामान है वो दूसरे शिप में लोड होके जहाँ जाना होता है वहाँ चला जाता है। या फिर जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि लैंडलॉक कंट्री हो जहाँ पर शिप से सामान जा ही ना पाता हो, वहां पर फिर रोड के रास्ते सामान भिजवाने के लिए ये जो transhipment port है यहाँ पर सामान उतारा जाता है फिर और फिर यहाँ से रोड के रास्ते ये सामान भेजा जाता है।
तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से ये जो transhipment port है, इनका इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा होती है। अकेले अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो इंडिया में हम लोग जितना भी सामान मंगाते हैं, उसका पचहत्तर परसेंट जो सामान है, वो ऐसे ही बाहर किसी transhipment port में हैंडल किया जाता है। यानी कि वहाँ पर उतारा जाता है, फिर वहाँ से दूसरे शिप में लोड करके इंडिया को भेजा जाता है। और इस पचहत्तर परसेंट का भी पचासी परसेंट जो शिपमेंट है वो सिर्फ़ कोलम्बो, सिंगापुर और कलांग जैसे तीन एयरपोर्ट पर ही उतरता है। अकेले कोलम्बो पैंतालीस परसेंट इंडिया में आने वाले जो सामान है, उसको हैंडल करता है और फिर ये सामान इंडिया में आता है। अब ऐसे में होता क्या है, इसको समझो आप लोग। मान लो किसी दूसरे कंट्री से इंडिया में सामान आ रहा है तो पहले ये इंडिया के पास जो transhipment port है वो है कोलंबो। कोलंबो पे ये सामान उतरता है और फिर इंडिया में आता है तो इसमें जो टाइम है वो भी लगता है। बस इस colombo port के जो रूल्स और रेगुलेशन होते हैं उसकी वजह से टाइम लगने वाला जो होता है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इस सामान की transportation cost plus handling cost जो colombo port पे अनलोडिंग और लोडिंग करना पड़ा उसका कॉस्ट हो गया, ये सब भी इसमें एडअप हो जाता है। साथ ही साथ मान लो colombo port ना हो के किसी दूसरे कंट्री का ये पोर्ट होता और उससे इंडिया के फिर कुछ रिलेशन होते वो बिगड़ जाते तो उसकी वजह से इस आने वाले सामान पे भी असर पड़ता। तो पूरी सप्लाई चेन इंडिया के लिए जो थी वो डिस्टर्ब हो जाती। तो टाइम गया, एक्स्ट्रा पैसा गया, उसके बाद भी फिर डिपेंडेंट रहना पड़ता है उस कंट्री के साथ कैसे रिलेशन है। इसीलिए बहुत पहले से इस चीज़ को देखा जा रहा है कि इंडिया के पास भी एक ऐसा पोर्ट होना चाहिए जो transhipment port हो, यानी कि वो ऐसी जगह पे हो जहाँ से बहुत ज़्यादा जो सामान है ना ही सिर्फ इंडिया के लिए बल्कि ओवरऑल पूरे वर्ल्ड के लिए वो पास होते हो। और ये कहा जाता है कि ऐसा अगर इंडिया करता है तो हर साल इंडिया अराउंड 200 से लेकर 220 मिलियन यूएस डॉलर जो है वो सेव कर पाएगा। अभी जो खर्चा हम लोग का बढ़ जाता है इसकी वजह से वो कम हो जाएगा। साथ ही साथ दूसरे कंट्री का जो सामान आएगा उसको भी इंडिया सर्विस प्रोवाइड करके उससे भी पैसा कमा सकता है, जिसकी वजह से फॉरेक्स रिजर्व जो होगा इंडिया का वो भी बढ़ेगा। साथ ही साथ इसमें बताने की जरूरत नहीं है कि ऐसा करने के बाद काफी ज्यादा जॉब्स भी क्रिएट होगी। तो ये तो कुछ फायदे हैं जो आदमी आराम से गिना सकता है। इसके अलावा हजारों ऐसे फायदे होंगे जो इंडिया को मिलेंगे ऐसा कोई पोर्ट जो है वो डेवलप करता है इंडिया तो। और जिस लोकेशन की हम लोग बात कर रहे हैं वहां पर तो ये फायदा और भी ज्यादा मिलेगा। इन्हीं सब चीज को देखते हुए एक transhipment port जो है वो बनाने की बात हो रही है इंडिया की तरफ से, और उसको बनाने के लिए काम हो भी रहा है। यहीं पर जो मैंने आप लोग को बताया गलीतिया बीए जो है उसमें। तो ये तो हो गया इकोनॉमिक बेनिफिट। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग देखिए इस पॉइंट को। ये वो पॉइंट है जो कि ऐसा कहा जा सकता है कि पैसिफिक ओशियन और इंडियन ओशियन को ज्वाइन करता है। चाइना आप लोग को पता होगा कि लगातार साउथ साउथ चाइना सी में, पैसिफिक ओशियन में और इंडियन ओशियन में अपना जो असर्टिवनेस है वो दिखा रहा है। यहाँ जो छोटी छोटी कंट्रीज हैं उनके ऊपर दबाव बना के उनके साथ डील करके उन, उनका जो पोर्ट है वो लीज पे ले ले रहा है, जहाँ पर वो अपने मिलिट्री स्टेशन करके रखता है या फिर बाकी तरीके से भी अपनी जो प्रेजेंस है वो बढ़ाते जा रहा है इंडियन ओशियन में।
स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी के बारे में आप लोग ने सुना होगा, कैसे china छोटे छोटे आइसलैंड नेशन पे अपनी प्रेजेंस बना के india को पूरी तरीके से घेरना चाहता है और लगातार इसके लिए कोशिश कर रहा है। ऐसे में आप लोग इस लोकेशन को देखो, मुझे नहीं लगता इसके बाद मेरे को कुछ बताने की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर अगर india अपनी प्रेजेंस अच्छे से बना के रखता है और कल को india का मूड फिर खराब हो जाता है किसी वजह से china पे, तो पूरा इस एरिया को चौक करके india अपनी हैवी नेवी इस एरिया में डिपोर्ट करके china की जो एंट्री है इंडियन ओशियन में उसको बंद कर सकता है। इसके अलावा china के एनर्जी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है। china का ज़्यादातर ऑयल ट्रेड जो है वो इसी एरिया से पास होता है। ये ट्रेड अगर रुक जाए तो china घुटने पे आ जाएगा पूरी तरीके से। तो आप लोग समझ सकते हो कितना ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट एरिया है india के लिए, ना ही इकोनॉमी वाइज बल्कि स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम लोग देखें तो। ऐसा कह सकते हो आप लोग, जैसे india के लिए जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है वो india का चिकन नेक कहलाता है, उसी तरीके से ये एरिया हालांकि china का तो नहीं है, लेकिन एक तरीके से ये वो तोता है जिसमें china की जान है। हालांकि हाल में china अपनी जो सिक्योरिटी है उसको इंश्योर करने के लिए ये सब चीज़ों को देखते हुए बाकी इसका अल्टरनेटिव जो है वो ढूंढने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अभी भी ये जो पॉइंट है वो china के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और india इन्हीं सब इम्पोर्टेंस की वजह से, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, इस एरिया को डेवलप करना चाहता है अच्छे से और इस एरिया को एक एसेट बनाना चाहता है india के लिए। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी और सिक्योरिटी या फिर स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी कह सकते हैं आप लोग, दोनों तरीके से इसको इस्तेमाल करना चाहता है। इसीलिए गवर्नमेंट लेके आई है Great Nicobar Development Plan. सितंबर 2020 में पहली बार जो NITI Aayog है उसने आरओपी यानी कि रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल मांगा था इस प्लान के लिए बाकी जो कंपनीज है उनसे, और अब इसको फाइनल भी कर दिया गया। अलग अलग प्रोजेक्ट्स जो हैं, जैसे कि पोर्ट बनाने का project हो गया, एयरपोर्ट बनाने का project हो गया, उनके लिए जो बिडिंग है वो चल रही है अलग अलग लेवल पे। क्या क्या डेवलपमेंट किया जाएगा इस प्लान के अंदर, अगर हम लोग उसकी बात करें तो सबसे पहले तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, गलीतिया बे जो है INDIRA POINT के पास, यहाँ पर इंटरनेशनल कंटेनर transhipment टर्मिनल यानी कि पोर्ट बनाने की बात हो रही है। 14.2 मिलियन टीईयू यानी कि 20 फुट इक्विवेलेंट का कैपेसिटी का जो ये पोर्ट होगा वो होगा। दरअसल एक कंटेनर जो आप इस तरीके का देखते हो ना, इसकी जो स्टैंडर्ड वेट होती है वो होती है 20 फीट की, और ऐसे ही 14.2 मिलियन जो कंटेनर्स होंगे वो हैंडल किए जा सकेंगे इस पोर्ट पे। इसके बाद ग्रेट निकोबार इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने की बात हो रही है, जो कि एक ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट होगा। ग्रीनफील्ड project का मतलब होता है जो जीरो से बनाए जाते हैं, यानी कि पहले उस जंगल को साफ किया जाएगा, फिर उस पे जो निर्माण कार्य है वो किया जाएगा। और इसके अलावा होता है ब्राउनफील्ड project. ब्राउनफील्ड project में क्या होता है कि पहले से मान लो कोई एयरपोर्ट है, उस एयरपोर्ट को क्योंकि वो बहुत पुराना हो चुका है, तोड़ के अगर दोबारा एयरपोर्ट बनाया जाए, मॉडर्न एयरपोर्ट बनाया जाए, तो उसको कहा जाता है ब्राउनफील्ड project. 4000 पैसेंजर की मैक्सिमम कैपेसिटी होगी इस एयरपोर्ट के। उसके बाद फिर एक Power Plant बनाने की बात हो रही है, जो कि सोलर पावर और गैस पावर से जो इलेक्ट्रिसिटी होगी वो पैदा करेगा। टोटल साढ़े चार मेगावाट एम्पियर की जो कैपेसिटी होगी वो होगी इस Power Plant की। साथ ही साथ यहाँ पर कोस्टल सिटीज, बिजनेस कंपनीज के लिए कॉमर्शियल स्पेस, इस तरीके की जो डेवलपमेंट है उसको करने की बात हो रही है। इको टूरिज्म को यहाँ पर प्रमोट करने की बात हो रही है ताकि या लोग यहाँ पर ट्रैवलिंग करने आए। और इस पूरे project के लिए सत्तर से लेकर पचहत्तर हजार करोड़ का जो खर्चा है वो किया जाएगा। ये जो डाटा है वो अलग अलग जगह अलग अलग डाटा मेंशन किया गया है, कहीं पर पचहत्तर हजार करोड़ कहा गया है, कहीं पर बहत्तर हजार करोड़ कहा गया है। तो एवरेज आप लोग लगा लो कि सत्तर से लेके पचहत्तर हजार करोड़ का जो ये project होगा वो होगा। ना इस project के जो इंपॉर्टेंस थे वो तो मैंने आप लोग को बता दिया, फायदे मैंने आप लोग को गिना दिए, इकोनॉमिकल फायदा है, स्ट्रेटेजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से फायदा है, जॉब्स क्रिएट होगी, इस तरह के, के हजारों फायदे हैं। लेकिन जो कंसर्न है इसको लेके वो बहुत ज्यादा डिबेट में है आजकल। कई आर्टिकल्स आप लोग देखो द हिंदू में या दूसरे न्यूज़पेपर में तो इसी के बारे में छप रहे हैं, एडिटोरियल इसी के बारे में लोग लिख रहे हैं, काफी ज्यादा ये चर्चा में बना हुआ है। ऐसा कहा जा रहा है कि सितंबर 2020 में, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि पहली बार रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल जो है वो इनवाइट किया गया था NITI Aayog से। उसके बाद मार्च 2021 में एईकॉम एक कंपनी है यूएसए की, उसने पूरा जो फिजिबिलिटी टेस्ट है इस project का वो किया था। उसके बाद विमता लैब को बोल दिया गया इसका ईआईए रिपोर्ट बनाओ, यानी ईआईए रिपोर्ट होता है इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट, जिसमें यह बताया जाता है कि इस project का, इस डेवलपमेंट का Environment पे क्या असर पड़ेगा। और ये सब होता है फिर दिसंबर 2021 को जो ड्राफ्ट ईआईए रिपोर्ट होती है वो Ministry of Environment Forest and Climate Change draft कर देती है पब्लिकली। तो जितनी तेजी से इसमें काम हो रहा है उसको देख के ये कहा जा रहा है कि साफ पता चल रहा है कि जो सेंटर है वो पूरे मूड में है इसके डेवलपमेंट के लिए, और ऐसा करने के लिए वो बहुत सी चीज़ों को इग्नोर भी कर रही है। इसका जो असर होगा Environment पे वो बहुत ज़्यादा इग्नोर किया जा रहा है। जैसा कि कहा जा रहा है कि अभी जो पॉपुलेशन है Great Nicobar Island की वो, वो है अराउंड आठ हज़ार की, लेकिन इस डेवलपमेंट के बाद ये जो पॉपुलेशन है ये चली जाएगी तीन से लेके साढ़े तीन लाख की, की वजह से वहाँ की जो Environment है उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा। प्लस जो ऐसा कि मैंने आप लोग को बताया कि एयरपोर्ट जो है वो ग्रीनफील्ड project है और बाकी भी ग्रीनफील्ड डेवलपमेंट यहाँ पर करी, करना है, तो उसके लिए जो पेड़ काटे जाएंगे वो भी एक बहुत बड़ा इशू बताया जा रहा है। और इसके लिए आप लोग को पता होगा india में है कंपेंसेटरी अफोरेस्टेशन फंड, या, यानी कि वो फंड जिसमें कोई भी ऐसे डेवलपमेंट किए जाते हैं तो उसके लिए जितने पेड़ काटे जाते हैं उसके बदले में इस फंड में पैसे डाले जाते हैं जो ये project बनवा रहा होता है, और इस फंड का फिर इस्तेमाल करके दूसरी जगह पे जो पेड़ है वो लगाए जाते हैं। तो इस project के लिए कहा जा रहा है कि जितने पेड़ यहाँ से काटे जाएंगे उतने पेड़ हम लोग लगाएंगे कहाँ पर, हरियाणा और मध्य प्रदेश में। तो इसको इसलिए क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि दोनों जगह की Environment अलग है, दोनों जगह की, की इकोलॉजी अलग है। यहाँ से अगर पेड़ काटे जाएंगे तो यहाँ की इकोलॉजी पे असर पड़ेगा, और इसके बदले में हम लोग पेड़ लगाओगे हरियाणा में जाके, मध्य प्रदेश में जाके, तो उसका फायदा क्या हुआ? ये एक बहुत ज्यादा बेवकूफी वाली बात हो गई, ऐसा कहा जा रहा है। ऐसे नेट जो कार्बन एमिशन है india का उसमें भले फायदा मिले, लेकिन इस जगह की जो इकोलॉजी है वो तो डिस्टर्ब हो गई ना, इस जगह के लिए आप लोग ने क्या किया वो बताओ। उसके बाद फिर बताया जा रहा है कि जो कोरल रीफ्स होंगे वहां पर उस पर असर पड़ेगा, वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे।
और इसके लिए फिर गवर्नमेंट का कहना है कि ये जो कोरल रीफ्स है इसको हम लोग ट्रांसलोकेट करेंगे, यानी कि कहीं और कहीं और पर शिफ्ट कर देंगे। जबकि अगर आप लोग देखो तो ये जो कोरल रीफ्स होते हैं इनके ट्रांसलोकेशन का बहुत ही कम सक्सेस रेट है। ये लोग ब्लीच कर जाते हैं, बीच में ही मर जाते हैं, ये चीज सक्सेस नहीं हो पाती। फिर इसके बाद जो एक कंसर्न है वो बताया जा रहा है कि ये जो एरिया है ना ये बहुत ही ज्यादा नेचुरल हैजर्ड्स जो होते हैं उसका प्रोन है। आप लोग को पता होगा कि 2004 में जो सुनामी आई थी उसका एपिसेंटर भी यहीं पास में ही था और हमेशा यहाँ पर जो अर्थक्वेक है वो देखने को मिलते ही हैं। ऐसा भी बोला जाता है कि ये जो लैंड था ये सबमर्ज भी हो गया था कुछ टाइम के लिए। तो इस तरीके के भी जो इश्यूज हैं वो यहाँ पर लगातार बने हुए हैं, इसीलिए इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट जो है वो इस project की बहुत ज़्यादा निंदा भी कर रहे हैं। इसीलिए पूरी तरीके से ज़रूरत है इस project की एक कंप्लीट एनालिसिस की। ऐसे डेवलपमेंट का भी क्या फ़ायदा जिसकी वजह से हमारा जो फ्यूचर है वही खतरे में पड़ जाए। लेकिन ये जो कंसर्न है इसको अगर हम लोग थोड़े टाइम के लिए किनारे कर दे तो वाकई में ये जो project है ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा गेम चेंजर साबित हो सकता है india के लिए, जिसका कारण है जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि china के लिए ये एक तरीके से वो तोता है जिसमें उसकी जान अटकी हुई है। और इस समय china को पावर के साथ जो बैक ऑफ करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, नहीं तो वो जिस तरीके से असर्टिवनेस दिखा रहा है, साउथ चाइना सी हो गया या फिर पैसिफिक ओशियन हो गया, इंडियन ओशियन हो गया, ऐसे में वो बहुत बड़ा थ्रेट बना हुआ है open and free Indo Pacific जो है उसके लिए। इसीलिए हाल में जब japan के प्राइम मिनिस्टर आए थे india, तो दो पॉइंट जिस, जिस पे सबसे ज्यादा फोकस किया गया है india के प्राइम मिनिस्टर और japan के प्राइम मिनिस्टर के बीच में जो बातचीत है उसके में, वो है एक तो फूड और एनर्जी सिक्योरिटी के ऊपर जो यूक्रेन वॉर की वजह से बहुत ज्यादा खतरे में आ गया है, और दूसरा free and open Indo Pacific को इंश्योर करने के ऊपर, क्योंकि japan जो है वो भी विक्टिम है china के एग्रेशन का, इसीलिए japan भी इस चीज के लिए बहुत ज्यादा सीरियस है। और इन्हीं सब चीजों की वजह से हाल में ही japan ने 75 बिलियन यूएस डॉलर का पैकेज अनाउंस किया है इंडो पैसिफिक जो है उसको फ्री एंड ओपन बनाने के लिए। इसमें ये लोग क्या करेंगे, इस पैसे का जो दुनिया भर की यहाँ पर कंट्रीज है वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे ताकि जो सप्लाई चेन की सिक्योरिटी है वो इंश्योर हो सके और china पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट ना होना पड़े सप्लाई चेन के लिए। प्लस इसी तरीके की और भी ज़्यादा infrastructure project जो कि हेल्पफुल हो सकते हैं किसी किसी कंट्री के एग्रेसिवनेस के अगेंस्ट में, उसको ये लोग डेवलप करेंगे। और japan भी बहुत अच्छे से इस बात को समझता है कि ये जो free and open Indo Pacific है इसको इंश्योर नहीं किया जा सकता बिना india की मदद के। इसीलिए japan के प्राइम मिनिस्टर ने ये भी कहा अपने स्टेटमेंट में कि ये जो हमारा ड्रीम है free and open Indo Pacific का, ये बिना india के पॉसिबल नहीं हो सकता।